नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता और न्यूज़ क्लिक में आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूँ। आज का चर्चा का विषय है उत्तर प्रदेश में आने वाले विधानसभा चुनाव। भारतवर्ष के सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश और 2022 में फरवरी मार्च महीना में चुनाव होने वाले हैं। लड़ाई एक तरह समाजवादी पार्टी, उसके साथ राष्ट्रीय लोकदल, दूसरी साइड भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी भी है, बहुजन समाज पार्टी भी है और भी छोटे-छोटे राजनीतिक दल हैं। तो 2017 का जो चुनाव हुई थी, विधानसभा चुनाव, उसमें भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से जीत के आए हैं। नोटबंदी का तीन चार महीना के बाद इस बार क्या होने वाले हैं? मेरा साथ न्यूज़ क्लिक का स्टूडियो में घनश्याम तिवारी जी, समाजवादी पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता। घनश्याम जी, धन्यवाद आपका समय आपने दिया न्यूज़ क्लिक का दर्शक को।
धन्यवाद।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गोरखपुर में एक सरकारी अनुष्ठान में एक भाषण दिया, उसमें लाल टोपी को खतरे का घंटी बताया, बजाया। आप इस, इस बात का किसी और तरह से जवाब देने चाहते हैं? आपका मन में क्या भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई नारा या नाम हो तो कह डालिए। क्या आप भगवा राजनीतिक दल कहेंगे?
नमस्कार आपको, न्यूज़ क्लिक के दर्शकों को, और धन्यवाद इसके लिए कि हम इस बारे में बात कर सके। मुझे लगता है कि देश के प्रधानमंत्री जब किसी मंच पर खड़े होते हैं तो देश के लोकतंत्र की सबसे मजबूत कड़ी को प्रदर्शित करते हैं, और अगर वो टैक्स पेयर के पैसे से बना हुआ मंच हो तो देश उन्हें सुनना चाहता है कि देश के लोगों के लिए, युवाओं के लिए, किसानों के लिए, और जिस दौर से देश गुजर रहा है, इस मंदी का दौर है, उसमें वो देश के लिए क्या कर रहे हैं। बजाय ये सब बताने के प्रधानमंत्री लाल टोपी की बात करने लगे। लाल टोपी का इतिहास बड़ा है, लेकिन मैं ये मैंने सोचा कि क्या ये व्लादिमीर पुतिन से मिले, मिले थे, उसके बाद जैसा कि उन्होंने शायद बचपन में गाना सुना होगा कि मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। तो या तो उस गाने को कि उन्हें याद आ गई होगी, या फिर आ, शायद उन्हें लाल टोपी का इतिहास ही नहीं पता है कि किस तरीके से लाल टोपी को लोकनायक जयप्रकाश नारायण ने अपनाया, लोहिया जी ने अपनाया, या फिर उन्हें ये नहीं पता है कि समाजवादी पार्टी की सभाओं में जो लोग आ रहे हैं वो हर कोई भारतीय जनता पार्टी को खतरे के, के रेड अलर्ट के रूप में देखता है, और वो लाल टोपी इसलिए लेकर के आ रहे हैं कि जिस तरीके से सांड विफरता है लाल टो लाल रंग को देख करके, भारतीय जनता पार्टी के लोग वैसे ही बिफरने लगे हैं।
मगर मगर मोदी जी ने कहा कि समाजवादी पार्टी ये लाल टोपी के साथ लाल वो गाड़ी के ऊपर जो बत्ती जलते हैं, यही चाहते हैं, सिर्फ सिर्फ क्षमता चाहते हैं, सिर्फ सत्य के लिए भूखे हैं।
प्रधानमंत्री जी अगर अपनी पार्टी का का वर्तमान देखें तो जिस समय देश में 97 प्रतिशत लोग गरीब हो रहे हैं, जो सी आई ने अनेक अनेक प्लेटफॉर्म ने इस चीज़ को रिपोर्ट किया, उस समय प्रधानमंत्री और उनके मित्र और उनकी सरकार से पोषित तीन प्रतिशत लोग अमीर होते जा रहे हैं। देश में जो इनइक्वालिटी है उसका दौर ऐसा है जो शायद अंग्रेज़ों के समय भी नहीं था। देश को के हर परिवार को बुरे दिन दिखाने का जो सपना प्रधानमंत्री जी ने कहा नहीं, लेकिन शायद देखा होगा, आज साकार हो रहा है। और जो अच्छे दिन दिखाने का संकल्प उन्होंने लिया था वो जुमला साबित हो रहा है। तो ऐसे में अगर प्रधानमंत्री किसी और पार्टी के ऊपर आरोप लगाते हैं तो उन्हें एक बार इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट देखनी चाहिए, जहां पर उनकी अपनी पार्टी की इनकम हर दो साल में डबल हो जाती है, जहां पर उनके अपने पार्टी के लोग अपने बाल बच्चों को, जैसे जय शाह हैं, वो बीसीसीआई, उन्होंने पता नहीं कभी क्रिकेट का बैट पकड़ा है नहीं पकड़ा है, लेकिन बीसीसीआई के अध्यक्ष बने हुए हैं। प्रधानमंत्री, उनकी पार्टी के दल के नेता, उनके बच्चे या तो दुनिया भर में पढ़ते हैं, बीसीसीआई जैसे संगठनों के के मुखिया बन जाते हैं, अध्यक्ष बन जाते हैं या सांसद बनते हैं, या फिर उनके चुनिंदा पूंजीपति देश में और एशिया में सबसे अमीर हो जाते हैं। जितने समय में भारत के के 97 परसेंट लोगों ने अपनी वेल्थ, संपदा गंवाई है, उतने समय में प्रधानमंत्री की पार्टी हो या उनके पूंजीपति हो, उनकी संपदा कई गुनी बढ़ी है।
घनश्याम जी, भारतीय जनता पार्टी ने पहले बार भी, इस बार भी राम मंदिर का मुद्दा बार बार उठा रहे हैं। इस बार भी एक तरह से एक चुनाव में भी एक राम मंदिर एक मुद्दा बन गया। हम देख रहे हैं मथुरा में भी एक तरह से एक सांप्रदायिक हिंसा का एक माहौल बना। आपको याद होगा 2013 में क्या हुई थी, वो मुजफ्फरनगर में, फिर उसके बाद शामली में क्या हुई थी। तो लग रहा है, बहुत लोग को लग रहा है कि पूर्वांचल में, अवध इलाका में और अलग-अलग जगह में, उत्तर प्रदेश का अलग-अलग जगह में आपका ज़्यादातर सीटें आपके हाथ से खिसक सकती है इस बार, ये राम मंदिर के मुद्दे के लिए।
देखिए, अलग अलग सर्वे ये बताते हैं, जैसे कि एबीपी सी वोटर का सर्वे था। हर महीने जब सर्वे होता है भारतीय जनता पार्टी की 20 सीटें कम होती हैं, और अभी तक जो पिछले सर्वे आए हैं उसमें उन सर्वे सर्वे के आधार पर ये कहा जा रहा है भारतीय जनता पार्टी ऑलरेडी 120 से अधिक सीटें हार रही है, जो सीटें जीती हुई थी। तो भारतीय जनता पार्टी हर महीने हार का, उसकी हार बड़ी होती जा रही है और ये सीटें समाजवादी पार्टी जीत रही है। जहाँ तक राम मंदिर का मुद्दा है, इस देश में जो आपको अच्छा भविष्य नहीं दे सकता, जो अच्छा वर्तमान नहीं दे सकता, वही आपको इतिहास के आधार पर लड़ाने की कोशिश करेगा।
भारतीय जनता पार्टी ने साबित कर दिया कि उसको कितनी भी मेजॉरिटी मिल जाए, देश के सभी राज्यों में उनकी सरकारें हों, उनके राज्यपाल हों, देश के के संसद में उनकी उनकी बहु, उनका ज़बरदस्त बहुमत हो, तब भी वो देश को ना अच्छा वर्तमान दे सकते हैं, ना अच्छा भविष्य दे सकते हैं। इसीलिए वो चाहते हैं कि देश के लोग इतिहास में लड़ते रहें। जिस पार्टी ने देश के स्वतंत्रता संग्राम में जिनके पुरखों ने एक पसीना नहीं बहाया, अंग्रेज़ों का साथ दिया, 1942 के आंदोलन में अंग्रेज़ों का साथ दिया, वो पार्टी देश को राष्ट्रभक्ति और राष्ट्रीय सत्ता सिखाती है। क्यों सिखा पाती है? क्योंकि उनका बड़ा साधारण सा फॉर्मूला है। वो चाहते हैं कि आपके ऊपर सवाल उठा करके कि आप के आपका राष्ट्र प्रेम कम है, ये सवाल उठा करके अपना राष्ट्र प्रेम अधिक है ये बता सके, या आप कमज़ोर हिंदू हैं ये सवाल उठा करके सामने वाले की नज़र में ये साबित कर सके कि वो मजबूत हिंदू हैं।
अच्छा मैं मैं
इस देश का ना हिंदू कमज़ोर है, ना इस देश में राष्ट्र प्रेम की कमी है। इस देश में धोखेबाजों की एक जमात जो राष्ट्र प्रेम फर्जी आंकड़ों के आधार पर, प्रोपेगेंडा के आधार पर, जुमलों के आधार पर देश पे हावी हो गई है और वो इस देश के ईमानदार जनता को बेवकूफ़ बना रही है।
अच्छा इस सारे विषय के ऊपर और भी सवाल मैं उठाऊँगा, मगर उससे पहले आपने जो एक बात किया, सर्वे के बात किया, ठीक है, समझ लीजिए 120 सीट कम हो जाता है, फिर भी भारतीय जनता पार्टी का बहुमत मिलने का एक संभावना है, क्योंकि 403 आपका वो विधानसभा में आपका विधायक है और 2017 में उनको लगभग 2017 में भारतीय जनता पार्टी को 312 मिला और फिर वो बढ़ के और गठबंधन में और भी लोग हैं अभी 323 के आसपास। तो समझ लीजिए हाइपोथेटिकली कि 120 भी कम हो जाता है, फिर भी उनके पास बहुमत है।
देखिए, जब बिजली कड़कती है तो आपको पता चलता है कहाँ से कड़क रही है, लेकिन कहाँ तक उसकी उसका निशान जाता है आसमान में दिखाई नहीं देता। इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी की जो हार हो रही है, आपको दिखाई दे रहा है सिलसिला कहाँ से शुरू हो रहा है, लेकिन ये कितनी करारी हार होगी, जैसा हमने कहा कि ये 400 सीटों पर हारेंगे, ये कितनी करारी हार होगी अभी पता नहीं चल रहा। लेकिन आप किसी भी दृष्टि से देखिए, आप देश के नौजवानों की दृष्टि से देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने या तो उनके पेपर लीक करवा दिए, या उनको लाठियाँ मारी, या उनको अपमानित किया, या देश की बेटियों की दृष्टि से देखिए, जिनको जो उन्नाव की बेटी के साथ हुआ या जो हाथरस में हुआ और निरंतर होता रहेगा। देश के किसानों की दृष्टि से देखिए, जिस तरीके से किसानों को रौंदने वाले लोगों को भारतीय जनता पार्टी ने सत्ता में और मजबूत किया, वो लोग जिनके ऊपर मुकदमे लगे हुए हैं, वो देश के गृह राज्य मंत्री बने हुए हैं, वो देश के पुलिस व्यवस्था को भाषण दे रहे हैं।
अब आप लखीमपुर खीरी का घटना के बारे में कह रहे
तो आप आप किसी भी दृष्टि से देखिए, आप युवा, महिला, किसान की दृष्टि से देखिए, या फिर आप ये देखिए कि 2017 में भारतीय जनता पार्टी की बुनियाद क्या थी। तीन बहुत मजबूत बुनियाद थी उनकी। एक उन्होंने वादा किया और यकीन दिलाया कि अच्छे दिन आएंगे, जब अगर मोदी जी आएंगे तो अच्छे दिन आएंगे। आज अच्छे दिन का नारा ना भारतीय जनता पार्टी दोहराती है, ना मोदी जी दोहराते हैं, ना आदित्यनाथ दोहराते हैं। उन्हें खुद ही खुद ही भरोसा नहीं है अच्छे दिन कभी नहीं आएंगे।
2016 में नोटबंदी के बाद किया, आज नोटबंदी के बाद भी बंद कर दिया इन्होंने।
हाँ, लेकिन हाँ, ले दूसरा उन्होंने उन्होंने ये ये कहा कि देखिए समाजवादी पार्टी में एक समुदाय को को सारी सत्ता सत्ता मिली और बाकी जो जो पिछड़ा वर्ग था, दलित वर्ग था, उसे मार्जिनलाइज कर दिया गया। और उन्होंने ये वादा किया कि हम आएंगे तो हम देश में जो पिछड़े हैं, उत्तर प्रदेश में जो पिछड़े हैं, दलित हैं, उनको सत्ता देंगे। लेकिन जब ये आए तो समूचे प्रदेश में सिवाय ठाकुरवाद के इन्होंने कुछ नहीं किया। जो पिछड़े थे उनको और पिछड़ा कर दिया, जो दलित थे उनको उन या जो कमज़ोर थे उनको और कमज़ोर किया, जो माइनॉरिटीज़ थे उनको डरा, हर तरीके से डराने की कोशिश की। एक से एक जहर समाज में घोले, चाहे जल लव जिहाद था या कोई और बात थी, लगा ही नहीं कि कहीं न्याय की कोई बात हो सकती है।
अच्छा,
और जो न्याय की बात रख भी सकता था, कोई अगर जर्नलिस्ट है या कोई और है, तो उसको भी भारतीय जनता पार्टी ने डिमोरलाइज किया या किसी सोशल एक्टिविस्ट को डिमोरलाइज किया। जो तीसरी बात जिसमें आधार आधार पर आए थे वो था शमशान कब्रिस्तान जैसे मुद्दों को उठा करके आए थे। तो जनता ने देख लिया कि शमशान कब्रिस्तान की बात करने वाले सिवाय शमशान कब्रिस्तान के कुछ दे नहीं पाए। जब कोविड का, का सिचुएशन हुआ तो उस समय जिस तरीके से लोगों को ऑक्सीजन की ज़रूरत थी, सरकार मरीजों को, मरीजों के परिवारों को धमकाती रही। जब लाशें दिखने लगी तो सरकार ने कहा ये तो आम क्रियाक्रम ऐसा ही होता है इन जगहों पे, इसलिए लाशें दिख रही हैं। तो इसीलिए जिस बुनियाद पे 2017 में आए थे वो तीनों खोखली दिखाई दे रही है।
अच्छा, ये राम मंदिर का मुद्दा में एक और सवाल है आपके लिए, ये है कि देखिए 30 नवंबर 1990 जिस समय भारतीय जनता पार्टी का ये रथ यात्रा चल रहे थे, उस समय उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव जी थे और उस समय पुलिस का गोली में कम से कम चौदह कार सेवक का मृत्यु हुई थी। इस बात फिर दोबारा भारतीय जनता पार्टी लोगों को याद करा रहे कि ये सरकार, ये सपा का सरकार जिस समय था, हमारे कार सेवक के ऊपर गोली चलाया।
सवाल ये है कि 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने जो संकल्प पत्र दिया था, जिसे उन्होंने कूड़ेदान में फेंक दिया है, जिसमें 70 लाख रोजगार की बात थी, जिसमें यह था कि कोई भी बेटी जब 21 साल की हो जाएगी तो उसे 2 लाख रुपए देंगे, युवाओं को टैबलेट देंगे, लैपटॉप देंगे, उत्तर प्रदेश में स्मार्ट सिटीज़ बनाएंगे, ये सारी जो चीज़ें 15 मिनट में आपको एम्बुलेंस सेवा मिलेगी, ये तो 2017 की बात है, जो अपने पिछले साढ़े चार साल के कार्यकाल को याद नहीं दिला सकते।
इसीलिए मैंने कहा कि कि इतिहास से, इतिहास को लेकर के, उसी उसी पे आ रहा हूँ।
मगर आपने हमारा सवाल का जवाब नहीं दिया।
मैंने कहा कि इतिहास को लेकर के वही लोग लड़ाई करवाते हैं जो आपको अच्छा वर्तमान नहीं दे सकते, अच्छा भविष्य नहीं दे सकते। लेकिन उत्तर प्रदेश के युवा जानते हैं कि अखिलेश यादव जी अपने काम के आधार पर उन्होंने अपनी राजनीति को, चाहे हम चुनाव हार गए तब भी हमारा काम बोलता है ही हमारी बुनियाद था, आज भी हमारा काम बोलता है ही हमारी बुनियाद है। कोई भी युवा देखेगा, अगर बात विकास की होगी तो एक तरफ अखिलेश अखिलेश यादव हैं जो इंजीनियर हैं, विकास के इंजीनियर हैं, और दूसरी तरफ आदित्यनाथ हैं जो कि इंजीनियर ऑफ हेट हैं। तो अगर देश के, उत्तर प्रदेश के युवाओं को इंजीनियर ऑफ हेट चुनना है तो भारतीय जनता पार्टी को चुनेंगे। अगर उन्हें वाकई ये जो जिस चीज़ों पर भारतीय जनता पार्टी अब कम्पीट करने की कोशिश करे, चाहे वो हमारे ही हमारे ही प्रोजेक्ट्स क्यों न थे, चाहे वो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है या कोई और प्रोजेक्ट है।
घनश्याम जी, फिर मैं वही बात, भारतीय जनता पार्टी आज लोगों को याद दिला दे रहे कि 30 नवंबर 1990, ठीक है, तीस साल हो गया, तीस साल से ज़्यादा बिता गया, मगर उस समय मुलायम सिंह का सरकार का पुलिस वालों ने चौदह कार सेवक को हत्या किया पुलिस की गोली में।
देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर अगर लोमड़ी किसी चीज़ को याद दिलाए तो लोगों को पता है कि ये लोमड़ी है, वो वहाँ पे कुछ ना कुछ चुराने आई है। तो भारतीय जनता पार्टी को लोग एक ऐसा ऐसा दल के रूप में देख रहे हैं जो आपको किसी घटना को तभी याद दिलाना चाहते हैं जब उनको अपना फ़ायदा हो रहा हो। तो अगर भारतीय जनता पार्टी लोगों को कुछ भी याद दिला रही है, देखिए किसी भी मुद्दे पर आज भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का, प्रधानमंत्री हो, आदित्यनाथ हो, इनकी अपनी विश्वसनीयता नहीं है। जब इन्होंने पेट्रोल के दाम अचानक से कम किए, लोगों ने कहा इनका क्या विश्वास, कल फिर बढ़ा देंगे। किसान आंदोलन में शुरुआत में ऐसा ही हुआ। तो हर जगह पर क्योंकि लोगों के अंदर इनका इनके प्रति विश्वास कम हो गया है, ये कुछ भी याद दिलाएं, लोग लोग उस ट्रैप में नहीं फंसने वाले।
चलिए ठीक है, आप बताने नहीं चाहते, कोई बात नहीं। आ, एक और सवाल उठाता हूँ। आपका समाजवादी पार्टी का अध्यक्ष जी अखिलेश यादव जी ने कुछ दिन पहले लोगों को मोहम्मद अली जिन्ना का नाम उल्लेख किया और एक साथ नेहरू जी, सरदार पटेल जी और जिन्ना जी का नाम एक साथ इन्होंने किया। क्या ठीक है, मैं हम मान लिया कि एक ही कॉलेज में लंदन में इन्होंने पढ़ाई किया था, ये वास्तव है, मगर इन तीनों का नाम एक साथ लाने का क्या ज़रूरत था? क्योंकि
देखिए इस पर
अखिलेश जी का कहने के बाद हम देख रहे हैं किस तरह से भारतीय जनता पार्टी समाजवादी पार्टी को एक तरह से आक्रमण किया और हम देख रहे हैं कि टेलीविज़न डिबेट में <laughs> आप लोग बचते नजर आए, ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि आप लोग ऑन the defensive है, कि ऐसा कहना नहीं चाहिए, कि क्या ज़रूरत है ये सब कहने के लिए।
देखिए इस पर बहुत सारी चर्चाएँ हुई हैं और आ, मुझे लगता है कि अगर आप देखिए कि उस एक स्पीच के बाद जितनी भी समाजवादी पार्टी की रैलियां हुई, चाहे पूर्वांचल विजय यात्रा हुई, मेरठ में इतनी ज़बरदस्त रैली हुई, हर जगह जहां परिवर्तन रैली हो रही है, विजय यात्रा हो रही है, जनसंवाद हो रहा है, मुद्दे विकास के हैं, मुद्दे बेरोजगारी के हैं, मुद्दे महँगाई के हैं, मुद्दे किसानों के हैं, तो और आपसी अमन चैन के हैं। भारतीय जनता पार्टी जैसे कोई पॉकेट मार काम करता है कि उसे एक अवसर चाहिए होता है आपकी आपकी पॉकेट मारने का, तो भारतीय जनता पार्टी को लगा कि एक उस एक स्पीच में उनको एक अवसर मिल गया। तो उसके बाद से उनके नेता, चाहे वो अमित शाह हों, चाहे वो आदित्यनाथ हों, चाहे कोई और हो, केशव प्रसाद मौर्य हों, हर बार कोशिश करते हैं। केशव प्रसाद मौर्य के बयान आए कि लुंगी और और जालीदार टोपी, गुंडागर्दी जैसे इन जैसे नेताओं को, जिनकी एक लंबी फहरिस्त फहरिस्त है अपने अपराधों के चार्जशीट्स की, जिसको उन्होंने अपने एडीआर की रिपोर्ट में, अपने चुनाव के एफिडेविट में फाइल किया है, तो इन जैसे नेताओं को किसी पॉकेटमार की तरह एक अवसर मिला है। लेकिन जनता पॉकेटमार को नहीं चुनना चाहती है, जनता उस व्यक्ति को चुनना चाहती है जो लगातार उनके मुद्दों पे बात करे। तो मुझे लगता है कि जहाँ तक news मीडिया की बात है, भारतीय जनता पार्टी की जो ये सरकार है वो प्रेस को निराश करके, डिमोरलाइज करके काम करती है और उसके साथ प्रेस के अंदर अनेक मीडिया चैनलों में एक भक्त मंडली उसके साथ काम करती है, जिसका काम है कि प्रधानमंत्री मोदी जी की सुबह शाम कीर्तन करना, जिसका काम है कि अगर प्रधानमंत्री मोदी जी या भारतीय जनता पार्टी किसी एक दिशा में विपक्ष के ऊपर अटैक करवाना चाहती है तो उस तरह के सवाल, उस तरह के डिबेट्स फ्रेम करना, और जिसका काम है कि जब जनता महत्वपूर्ण सवाल पूछना चाहे तो उनको गुमराह कर दे। तो मीडिया में हम कभी डिफेंसिव नहीं रहे, हमने हमेशा कि चाहे वो हम हम किसी भक्त मीडिया के चैनल पे भी गए हों, तब भी हमने मुखर होकर के अपनी बात रखी है कि अंत में राजनीति उसी की मजबूत होती है जो जनता की बात लगातार करता रहता है।
ठीक है। कुछ आपने अभी अभी कुछ देर पहले ये कानून व्यवस्था के बारे में कहा, आपने उल्लेख किया लखीमपुर खीरी, आपका हाथरस और भी बहुत सारे घटना हुई है बहुत सारी जगह में, गोरखपुर, लखनऊ, आगरा में। और आज भी जोरदार योगी जी कह रहे हैं मुख्यमंत्री की हमारे ज़माने में उत्तर प्रदेश का कानून व्यवस्था में काफ़ी उन्नति हुई है। और आप क्यों इतने दुखी है कि योगी सरकार आपके जैसे नेता जैसे तीन दो लोगों का नाम बता दो, मुख्तार अंसारी जी, अतीक अहमद जी, जो लोग कहते हैं माफिया डॉन हैं, बड़े बड़े दबांग हैं, इन लोग को गिरफ्तार करके जेल के अंदर डाल दिया, इसीलिए आप आप ज़्यादा बात नहीं कर रहे?
देखिए, दो बातें हैं। पहले तो आपने योगी जी का जिक्र किया। पिछले छः महीने से हर जगह, जैसे आपने दिल्ली में, आप दिल्ली में देखेंगे, बैंगलोर में देखेंगे, हर जगह योगी जी ने अपनी तस्वीरें लगवा दी मोदी जी के साथ, और ये कहने के की कोशिश की कि उत्तर प्रदेश विकसित राज्य बन गया है और अब की बार योगी सरकार, ये कहने की कोशिश की। जब छः महीने के में भारतीय जनता पार्टी के अपने अनुभव से लोगों को, उनके नेताओं को, उनके कैडर को ये पता चला कि ये तो बिल्कुल फ्लॉप फॉर्मूला है, जनता आपकी बार योगी सरकार से और ज़्यादा चिढ़ रही है और और उनके वोट्स कम हो रहे हैं। तो अमित शाह जी को उत्तर प्रदेश भेजा गया, जहाँ पर वो ये कहने लगे कि अगर 2024 में आपको मोदी जी को जिताना है तो 2022 में बीजेपी को जिताइए। तो पहली बात, भारतीय जनता पार्टी का जो अपना कैंपेन है वो उसमें मजबूती नहीं है, दम नहीं है। हालांकि वो कहते हैं कि कि सोच ईमानदार, काम दमदार और इस तरह के जितने भी नारे हैं, लेकिन जिस तरीके से उनका अपना कैंपेन शिफ्ट हुआ है, आदित्यनाथ के के साढ़े चार साल के काम को नहीं बता रहे, ये डरा रहे हैं कि मोदी जी इस बार उत्तर प्रदेश में हारेंगे तो मोदी जी 2024 में भी हार जाएंगे। पहली बात वो, जहाँ तक हमारी सरकार की बात है, जहाँ जहाँ तक हमारी बात है, हम आदित्यनाथ के किसी भी दावे दावे को या तो आंकड़ों के दृष्टि से देख सकते हैं। आज रिपोर्ट आई है उत्तर प्रदेश में ह्यूमन राइट्स वायलेशन टॉप पे है, ठीक है।
हाँ, अब और भी देखिए, आप आप ये नीति आयोग का मुद्दा देखिए, आपका वरिष्ठ नेता जी हाँ जी है, आपका राम गोविंद चौधरी जी ने भी इस विषय के कहा कि उत्तर प्रदेश एकदम नीचे है।
आप पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स बेंगलोर में है, उन्होंने बिल्कुल।
आप सामाजिक क्षेत्र देखिए, कानून व्यवस्था देखिए,
तो आप कोई भी क्षेत्र देखिए, तो इसलिए हम या तो हम आंकड़ों के आधार पर सरकार की के बारे में कह सकते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, चाहे प्रधानमंत्री मोदी हों या फिर आदित्यनाथ हों, इनकी ये आंकड़े या फैक्ट को बहस का आधार बनाते ही नहीं है, ये झूठ को बहस का आधार बनाते हैं। अगर एनसीआरबी का डेटा कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में अनेकों अनेक राइट्स हुए, तभी भारतीय जनता पार्टी के नेता कहते हैं कि कोई राइट नहीं हुए। अगर पार्लियामेंट्री रिसर्च कह रहा है, जो पार्लियामेंट्री रिसर्च और सरकार की अपनी बातें संसद में हुई हैं, वो कह रही हैं कि उत्तर प्रदेश में 40 से अधिक अस्पताल थे 2017 से पहले, तो भी आज भी भारतीय जनता पार्टी के नेता टीवी बहस में कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार से पहले केवल 12 अस्पताल थे, सरकारी मेडिकल कॉलेज थे। तो इस तरीके से अगर आप आंकड़ों का आधार नहीं कर रहे हैं,
मगर लोग तो आ, आ, आम आदमी तो इनका बात विश्वास कर रहे हैं। तो आज भी आम आदमी हैं, समझते हैं कि हाँ मोदी जी भगवान हैं, हमारे लिए एक रसोई गैस का सिलेंडर दे दिया, हमारा आवास के लिए कुछ पैसे दे दिया, हमारा जनधन योजना खाता में कुछ पैसा मिल गया, हमारा आ, हर महीना हमें गेहूँ चना के दाल मिल रहे हैं, हम, हमारा थोड़ा बहुत ज़मीन है तो एक साल में हमको छः हज़ार रुपये मिल रहे, जो इससे पहले किसी ने नहीं दिया। तो ऐसे बहुत सारे गरीब लोग हैं जो जो कमज़ोर हिस्से के लोग हैं, जो आज भी समझते हैं मोदी जी भगवान हैं।
देखिए 2014 में बहुत पढ़े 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 लिखे लोग, अरविंद पानगरिया और इस तरह के लोग मोदी जी की तारीफ़ करते थे। उनको लगता था कि ये वाकई कोई अवतार हैं जो देश को बदल देंगे, अच्छे दिन ले आएंगे। तो जैसे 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 मोदी सरकार आगे बढ़ती गई, लोगों का भरोसा टूटता रह गया। अब केवल वो जो बिल्कुल असहाय है, जिसके पास जानकारी सबसे कम है, वो क्योंकि वो बिल्कुल असहाय है, आज इन्होंने उस उसका भरोसा अभी भी इनके ऊपर कायम है। जिस दिन उसका भरोसा भी टूटेगा, क्योंकि जो बिल्कुल असहाय है उसका बच्चा भी नौकरी चाहता है, उसको नौकरी नहीं मिल रही। जो बिल्कुल असहाय है उसको भी दिखाई देता है किस तरीके से उत्तर प्रदेश में पुलिस किसी के ऊपर भी अन्याय कर सकती है, किसी को भी पीट सकती है, किसी किसी की हत्या हो जाती है और पुलिस पे अंकुश नहीं है। जो
लोग कह सकते हैं ये इस पर नया क्या है, पहले भी होता था। जब अखिलेश जी मुख्यमंत्री थे, मायावती जी मुख्यमंत्री थे, ये तो नया कहानी नहीं है उत्तर प्रदेश में।
जिस तरीके से
जो आज आप कह रहे स्वास्थ्य व्यवस्था, एक गरीब व्यक्ति के लिए तो अस्पताल ही नहीं था, अस्पताल के बेड तो भूल ही जाइए, आपको ऑक्सीजन का सिलेंडर नहीं मिला।
अगर आप अन्याय का सिलसिला देखते हैं तो जिस तरीके से इस समय अन्याय करना, एट्रोसिटी, अत्याचार पुलिस का स्टेट एजेंडा बन गया है उत्तर प्रदेश में जगह जगह कि आप अत्याचार कीजिए आपके खिलाफ कुछ नहीं होगा। ये पहले कभी नहीं था कि पहले एक प्रबल मीडिया था। ये ये क्यों हुआ? आपने मीडिया को जेल में डाल दिया, जो अत्याचार कर रहा है वो वो ताकत पुलिस के अंदर दे दी, और जो आवाज़ उठा सकता था उन इंस्टीट्यूशंस को दबा दिया और गरीब को असहाय कर दिया। ये पहले कभी नहीं था। दूसरी चीज़, जो स्वास्थ्य व्यवस्थाएं हैं, पहले की सरकारों की आलोचना होती थी जब वो स्वास्थ्य व्यवस्थाएं कमज़ोर होती थी, वो सरकारें ये नहीं कहती थी कि हमारे पास आंकड़े नहीं कि ऑक्सीजन की कमी से कितने लोग मर गए। वो सरकारें ये नहीं कहती थी कि ये जो लोग गंगा में तैर रहे हैं ये तो नित्य क्रिया क्रम कर्म है इनका, ऐसे ही कर्मकांड इनका चलता रहा है। वो सरकारें निर्दयता से, निष्ठुरता से झूठ नहीं बोलती थी। अंतर यही है कि आप प्रधानमंत्री कहते हैं कि मेरी तपस्या में कुछ कमी हो गई थी जब किसान तपस्या कर रहे थे।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा और उन्होंने क्षमा भी मांगा।
हाँ,
पहला बार देखिए मोदी जी ऐसा भाषा कभी इस्तेमाल नहीं किया साढ़े सात साल में। नवंबर महीना में, उन्नीस नवंबर में आपका गुरु नानक जी का जयंती में, और फिर अभी सांसद ने ये कानून तीन कृषि कानून को रद्द कर दिया। तो इस तरह से लोगों को बोला ठीक है आपको पसंद नहीं है, हम रद्द कर दिया। तो एक तरह से आज भारतीय जनता पार्टी का फायदा होगा।
लेकिन ये देखिए लेकिन ये देखिए इसमें कि उन्होंने क्षमा मांगा, फिर भी सरकार ने संसद में कहा कि हमारे पास आंकड़े नहीं है कितने किसान शहीद हुए। इसी को कहते हैं घड़ियाली आंसू। इस इस एपिसोड को हमेशा क्रोकोडाइल टीयर्स, घड़ियाली आंसू के एक उदाहरण के रूप में दिखाया जाएगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो ये जो मॉडल है कि आप कोई भी झूठ बोलिए वो भाषण बन जाता है, फिर उसे आपकी भक्त मंडली मीडिया उसे और महान झूठ बना देती है, और उसके ऊपर अगर कोई अकाउंटेबिलिटी का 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 ट्रांसपेरेंसी का कोई बात आता है तो आप उसे प्रस्तुत नहीं करते हैं, संसद में बहस नहीं होती है। आपने हर जगह के हर जगह जहाँ पर ईमानदार प्लेटफॉर्म्स थे जो दोनों तरफ की बात सुन सकते थे, उनको आपने बंद करवा दिया है या उनको उनको आपने डिमोरलाइज कर दिया है, और ऐसे में सिर्फ आपको अपनी ही बात सुनाई दे रही है।
ठीक है घनश्याम जी, आज की तारीख में उत्तर प्रदेश में और और, और भी राज्य में किसानों का हालत बहुत ही गंभीर है। नहीं तो एक साल ये आंदोलन नहीं चलते थे। उत्तर प्रदेश में देखिए ये गन्ने का सही दाम, शिकायत है कि हमें गन्ने के लिए गन्ने का सही दाम नहीं मिल रहे हैं।
और ये जो गेहूं मंडियों में सर जा रहे फसल, ऐसा भी हमने देखा कि अपना फसल में आग जला रहे हैं किसानों। तो अगर आपके सरकार भी आ जाता है, समझ लीजिए सपा का सरकार बन जाता है, कैसे बदलेगा स्थिति? आप क्या करेंगे? आपका किसानों के लिए आपका सरकार के पास क्या योजना है?
तीन महत्वपूर्ण बातें हैं। एक तो आ, सरकार का सरकार का जो जो मिशन होता है वो मिशन कैसे निर्धारित निर्धारित हो रहा है। हम ये मानते हैं कि 2022 में अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी की सरकार बन रही है। आज से हम उस मिशन को सीरियसली लेते हैं। आज भी लगातार समाजवादी पार्टी के अनेक नेता जो हमारा घोषणा पत्र आने वाला है उसके लिए अनेक किसान संगठनों के साथ साथ जो कृषि पे जो इकोनॉमिस्ट काम करते हैं उनके साथ मिलकर के प्लान बना रहे हैं कि हमें कैसा विजन प्रस्तुत करना है जो जो सबके नज़रिए को रखे। दूसरी चीज़, ये लोकतांत्रिक सरकार है। आप ये नहीं सोच सकते कि मैं आइंस्टाइन हूँ और मेरे आइडिया से देश बदल जाएगा। आपके अंदर क्षमता होनी चाहिए कि आप लोगों के साथ बातचीत कर सकें और ये समझिए कि इस देश का हर नागरिक जो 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 किसान है वो किसानी के बारे में आपसे अच्छा जानता है। इस देश में एक साल से जब किसान आंदोलन कर रहे थे तो ये सरकार कहती थी ये तो आतंकवादी हैं और ये असली किसान नेता नहीं है, हम किसान हैं। जबकि सरकार का न कृषि मंत्री ठीक से किसानी के बारे में कुछ कह सकता था, अमित शाह जिन्होंने अपने उस पर बायोडेटा पे लिखा वो किसान है, वो किसानी के बारे में कुछ नहीं कह सकते थे। वो अलग बात है। जहाँ हमारी नीतियों की जहाँ तक बात है, हमारे लिए संवाद बहुत महत्वपूर्ण है। समाजवादी पार्टी किसानों की पार्टी रही है। तीसरी बात की अखिलेश यादव जी जहाँ पर एक नया नेतृत्व का दौर समाजवादी सोच में लेकर के आ रहे हैं, उस दौर में डेटा टेक्नोलॉजी की बहुत अहमियत है। हम ये मानते हैं कि इस देश में जहाँ पे भी आप आपने डेटा और टेक्नोलॉजी को ठीक से यूज़ किया और लोगों के लिए यूज़ किया, वहाँ पर आप एफिशिएंसी ला सकते हैं, स्केल इम्प्रूव कर सकते हैं। जो जहाँ पर अनाज सड़ जा रहे हैं वो सड़ने नहीं चाहिए, इसके लिए आपके आप उपयुक्त डेटा इस्तेमाल कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स को बेटर कर सकते हैं। और जहाँ पर मार्केट लिंकेजेस पुअर हैं वहाँ पे एक आखिरी बात बोलूँगा कि जब हम किसी भी बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में सोचते हैं, चाहे एक्सप्रेसवे के बारे में सोचते हैं, हमने उसके बारे में उसके साथ साथ मंडियों के बारे में सोचा।
ठीक है, मैं सब मान लिया आपके बात।
हम ये नहीं सोचते कि हम ये बनाएंगे और फिर अदानी जी ले जाएंगे। हम ये सोचते हैं कि अगर हम बनाएंगे तो ये पब्लिक के लिए उपयोगी, पब्लिक के द्वारा रन प्रॉपर्टी होगी। ये प्राइवेटाइजेशन के लिए, ये किसी किसी पूंजीपति को सौगात देने के लिए सरकारी टैक्स पेयर और सरकारी ताकत से बनाया जाने वाला ना एयरपोर्ट है ना एक्सप्रेस वे, जनता के लिए बनाई वाली बनाई जाने वाली चीज़ें हैं।
ओके, अच्छा घनश्याम जी, देखिए हमारा वक्त कम है, दो तीन और सवाल बाकी है। मेरा कहना है कि देखिए इस बार अखिलेश यादव जी ने साफ साफ कह दिया कि हम कोई बड़े राजनीतिक दल के साथ हम गठबंधन नहीं बनाएंगे। 2017 में कांग्रेस के साथ आपका गठबंधन था। इस बार आप देख लें मैदान में प्रियंका गांधी जी ने बड़ी तैयारी से आ गए हैं, जैसे अखिलेश यादव जी का जो रैली में बहुत सारे लोग आए, भीड़ जम रहे, और प्रियंका जी और कांग्रेस पार्टी ने भी महिलाओं के एक तरह से प्रमुखता, प्राथमिकता देना चाहते हैं अपने जो उनका जो जो कार्यक्रम, जो घोषणा पत्र उन्होंने दिया। साथ साथ हम देख रहे हैं कि इस बार बहुजन समाज पार्टी के साथ आप लोग नहीं लड़ रहे। हाँ, ये भी पुरानी इतिहास है, इस बार आप नहीं, अलग अलग आप। और ये भी हम लोग खबर मिल रही है कि हैदराबाद के सांसद जो असदुद्दीन ओवैसी जी है, जो all India A I M I M दल के हैं, वो भी इस बार उत्तर प्रदेश में हमने बात भी सुना, सौ विधानसभा केंद्र में उनको उम्मीदवार खड़ा करेंगे। मोटा बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी विरोधी वोट बांट जाएगा, तो इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश में जनता ने अखिलेश जी का मुख्यमंत्री कार्यकाल देखा है, उनके विजन से परिचित है, उनके काम से परिचित है। और उसी तरीके से आदित्यनाथ का कार्यकाल देखा है और दोनों को इस समय जनता तुलनात्मक दृष्टि से देख रही है, उनके बात करने के तरीके को, उनके विजन को देख रही है और इसलिए जनता अखिलेश यादव जी को भावी मुख्यमंत्री पुनः देख रही है, देखना चाहती है। जहाँ तक वोट बटने की बात है, आपके सवाल में तीन अहम बातें हैं। किसका वोट बटेगा? दूसरा कि कांग्रेस पार्टी या महिलाओं को लेकर के जो नई जागरूकता के साथ राजनीति हो रही है, उसका क्या असर पड़ेगा? और तीसरा कि जो अनेक अनेक पार्टियाँ हैं, उनका क्या क्या रोल रहेगा? मुझे लगता है कि किसका वोट बटेगा, हर कोई जो बदलाव चाहता है वो वो सिर्फ किसी को हटाना नहीं चाहता है, बदलाव में किसी को लाना चाहता है। और जो ये रैलियां दिखाई दे रही हैं उसमें स्पष्ट है कि जनता चाहती है कि अखिलेश यादव जी आएँ। जहाँ तक महिलाओं की भूमिका, मुझे लगता है कि भारतीय राजनीति का सबसे रोमांचक दौर है ये, जहाँ पर एक नई ताकत के साथ देश में महिला वोटर्स, महिला इन्फ्लुएंसर्स, महिला महिला राजनीतिक कार्यकर्ता, महिला नेता राजनीति में आएंगे और अपने एजेंडे को अपने दृष्टि से आगे लेकर के जाएंगे, जो अभी देश में उस ताकत से नहीं हुआ जो होना चाहिए था। ऐसे में अगर कोई पार्टी महिला वोटर्स के लिए कम्पीट करना चाहती है तो हम उसका स्वागत करते हैं। हमने कहा है, जैसे अखिलेश यादव जी ने कहा है कि एम वाई का मतलब महिला और यूथ है, तो ये ये हमने हम, हमने कहा है कि हमारे लिए एम वाई का मतलब महिला और यूथ है।
मुस्लिम और यादव नहीं है।
तो इस दौर की राजनीति में हम उस कंपटीशन में आगे रहना चाहते हैं, हम लगातार कम्पीट करना चाहते हैं कि हम देश में महिलाओं के लिए क्या अवसर, क्या प्रतिनिधित्व और किस तरीके का समाज दे सकते हैं। इसमें मुझे लगता है कि आने वाले अभी का जो कि जो युवा पीढ़ी है, अगर समाजवादी पार्टी को एनालाइज करेगी या जैसे जूही सिंह जी हैं, इस तरह के नेताओं को एनालाइज करेगी तो हमारी सोच बिल्कुल क्लियर है। और इसलिए हम हम इस इस नए पैमाने पर मजबूती से टिके रहना चाहते हैं। जो तीसरी बात है कि बाकी पार्टियों की क्या भूमिका होगी, मुझे लगता है कि कि ये ऐसा दौर है जैसे न्यूज़ क्लिक है, तमाम प्लेटफॉर्म्स हैं जो हर किसी के, हर राजनीतिक दल और उसके नेता की रूपरेखा लोगों के सामने प्रस्तुत करता है। कौन चुनाव में जनता को मजबूत करने आया है, कौन चुनाव में जनता को कंफ्यूज करने आया है, इसको लोग समझते हैं।
अच्छा ठीक है। देखिए, चुनाव के, ठीक है, मैं मान लिया चुनाव तक कोई गठबंधन होने का कोई संभावना नहीं है, अलग अलग पार्टी अपने उम्मीदवार खड़ा करेंगे, कैसे वोट बांट जाएगा नहीं जाएगा इस समय बताएंगे। चुनाव के बाद अगर कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी, आम आदमी पार्टी, ऐसा पार्टी के साथ समाजवादी पार्टी का कुछ गठबंधन हो, गठबंधन होने का क्या संभावना है? आज ठीक है, आपके इनके साथ आपका एक राजनीतिक संघर्ष चल रहा है, आप इसका एक एक तरह से लड़ाई चलेगा, मगर चुनाव के बाद अगर समझ लीजिए सपा को बहुमत से थोड़ा बहुत कम मिलता, तो आप ये सारे कांग्रेस पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, आम आदमी पार्टी के साथ आप एक साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं?
अखिलेश यादव जी जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने दो बातें स्पष्ट कही हैं। एक की समाजवादी पार्टी को को भरपूर भरोसा है कि भारतीय जनता पार्टी 400 सीटों पे हारेगी और हम सरकार बनाएंगे। दूसरी बात कि अगर हम चुनाव जीते या चुनाव हारें किसी भी समय, चाहे वो 2014 था, 2017 था, 2019 था, हमने हमेशा जनादेश का सम्मान किया है। तो जो जनादेश आएगा वो जनादेश बदलाव का जनादेश आएगा और वो जनादेश जो हमें हमें दिशा दिखाएगा उसके अनुसार अनुसार हम काम करेंगे।
ठीक है, समय बताएंगे। आ, कुछ साल पहले दिल्ली का मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी एक लिस्ट तैयार किया था कि सबसे भ्रष्ट व्यक्ति कौन है, उसमें मुलायम सिंह यादव जी का नाम, मेरा ख्याल है जितना नंबर, शायद तीसरे नंबर में मुलायम सिंह यादव जी का नाम था। मतलब यही आम आदमी पार्टी के साथ आप एक साथ कभी जाने के लिए आप तैयार होंगे? वैसे आम आदमी पार्टी तो दिल्ली में है, मगर अभी पंजाब का चुनाव में भी लड़ रहे हैं और भी राज्य में कोशिश कर रहे हैं उनके उम्मीदवार जीतने के लिए। आप कुछ कहेंगे?
देखिए, हम हमारा ये मानना है कि राजनीति हमेशा वर्तमान और भविष्य के आधार पे होती है। तो आज हम किस तरह का नेतृत्व दे सकते हैं उत्तर प्रदेश को, ये जो जो डिज़ास्टर का ट्रैक है जिस पे आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश को झोंक दिया है, जहाँ पर आम आदमी डरता है, बेरोजगारी की कोई बात नहीं होती, महंगाई की कोई बात नहीं होती, आपसी अमन चैन को को भ्रष्ट करना, ध्वस्त करना सरकार का एजेंडा बन गया है, ये डिज़ास्टर का ट्रैक है। हमारी राजनीति इस डिज़ास्टर के ट्रैक से वापस उत्तर प्रदेश को बुनियादी प्रोग्रेस के ट्रैक पर लाने की है और इसमें जो हमारा जो जनादेश हमें मिलेगा, हम उस जनादेश के के दिशा में काम करेंगे।
मेरा आखिरी सवाल घनश्याम जी, बहुत लोग कहते हैं कि अखिलेश जी के अंदर जो जोश होना चाहिए, जो ऊर्जा होना चाहिए, वो नहीं है। तो उनका पिताजी जिस तरह से एक राजनीतिक दल एकदम ज़मीनी स्तर से गठन किया, वो आजकल सपा समाजवाद का नाम भूल गया, एक सुविधावाद के राजनीति चला रहे हैं। एक तरह से लोग कह रहे हैं कि ये परिवारवाद की बात भी करते हैं कि ये आरोप राहुल गांधी जी के बारे में कहते हैं, आलसी हो गए। ममता बनर्जी दीदी जिस जोश के साथ सड़क पे निकल के भारतीय जनता पार्टी के साथ बंगाल में ला, अखिलेश जी का वो जोश हम नहीं देख रहे, ऊर्जा नहीं देख रहे।
देखिए, अगर इसका आप क्रिकेटिंग एनालॉजी देखिए तो इंडिया में कपिल देव ने भी हमें वर्ल्ड कप जिताया, महेंद्र सिंह धोनी ने भी वर्ल्ड कप जिताया और अलग अलग कैप्टन की अपनी अपनी कैप्टनसी की स्टाइल होती है। अखिलेश जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश, मैं ये दावे के साथ कहता हूँ कि अगले 20-25 साल में जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ दिखेगा, जिस तरह का टेक्नोलॉजी का यूज़ दिखेगा, जिस तरीके का समाजवाद देखेगा जिसमें हर व्यक्ति के लिए जगह होगी, हर व्यक्ति के लिए अवसर बनाने की ईमानदार कोशिश होगी, और जिस तरह का का देश में उत्तर प्रदेश विकास में योगदान कर रहा होगा, वो किसी भी और दौर के समाजवाद से मजबूत होगा। इस प्रेरणा के साथ मैं काम करता हूँ। मैं उनके साथ काम करता रहा हूँ तो मैं उन चीज़ों को देखता हूँ जो उन्हें जो पिछले पीढ़ी के नेता थे उनसे अलग और आज के भारत के लिए ज़्यादा मजबूत रूप में प्रस्तुत करते हैं।
ठीक है जी, आप पार्टी का प्रवक्ता है, आप ज़रूर कहेंगी कि समाजवादी पार्टी भारी बहुमत से इस बार विधानसभा चुनाव जीतने वाले हैं। तो फरवरी मार्च 2022 में हमें मालूम पड़ेगा। घनश्याम जी धन्यवाद, आपने न्यूज़ क्लिक के स्टूडियो आए, आपका बहुमूल्य समय हमारे दर्शक को दिया।
ऐसे समय में जब आ, देश के प्रियम्बल के साथ छेड़छाड़ इसलिए हो जा रही हो रही है कि उसमें से संसद के माध्यम से सोशलिज्म, सोशलिस्ट शब्द को हटा दिया जाए, समाजवाद शब्द को हटा दिया जाए, तो मुझे लगता है कि समाजवाद की जीत जो फरवरी मार्च में होगी वो देश के संविधान की जीत होगी और वो देश की जीत होगी।
और उत्तर प्रदेश का चुनाव अत्यंत महत्वपूर्ण है। एक समय लोग कहते हैं कि दिल्ली में जो भी हो रहे हैं वो लखनऊ से वो रास्ता शुरू हो रहा है। समय बताएंगे। धन्यवाद एक बार और। आप सब देख रहे थे घनश्याम तिवारी जी, समाजवादी पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता, और आने वाले समय कहेंगे कि सचमुच घनश्याम जी जो कह रहे विधानसभा चुनाव में का क्या नतीजा होगा, आप को हम सब धन्यवाद देना चाहते हैं और आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक, सब्सक्राइब कीजिए चैनल में और हमारे, हमको मदद कीजिए, क्योंकि स्वाधीन तरह से जो आज खबर और खबर का विश्लेषण कर रहे हैं, बहुत कम ऐसे चैनल है और उसमें न्यूज़ क्लिक एक है। धन्यवाद, शुक्रिया।